अमेलिया को हमेशा अटारी से नफरत थी, एक अंधेरी सीलन भरी जगह जो भूले हुए अवशेषों से भरी हुई थी। लेकिन जब उनकी बेटी लिली ने इसे खोजने पर जोर दिया तो वह अनिच्छा से सहमत हो गईं। चरमराती सीढ़ियां चढ़ते समय धूल के कण धुंधली रोशनी में नाच रहे थे। अटारी यादों का कब्रिस्तान थी, एक ऐसी जगह जहां समय ठहर गया था। जैसे ही वे पुराने बक्सों को खंगाल रहे थे, अमेलिया की नजर एक धूल भरी गुड़िया पर पड़ी। उसका चीनी मिट्टी का चेहरा फटा हुआ था और आंखें जीवन से शून्य थीं। उसे यह बात अपने बचपन से ही याद थी। गुड़िया को देखकर लिली की आंखें चमक उठीं। मां, क्या मैं इसे ले सकता हूं? अमेलिया जिनकी लेकिन अंततः मान गई। जरूर, लेकिन सावधान रहें। उस रात जब बाहर तूफान चल रहा था, अमेलिया फीकी, भयानक हंसी से जाग गई। वह आवाज का अनुसरण कर रही थी। उसके नंगे पैर लकड़ी के फर्श पर ठंडे थे। अटारी का दरवाजा अध खुला खड़ा था। हल्की चांदनी अंदर फैल रही थी। अंदर वह हांफने लगी। गुड़िया, जिसे एक बार भूला दिया गया था, अब एक छोटी सी कुर्सी पर बैठी है। उसके फटे होंठ एक द्वेषपूर्ण मुस्कान में बदल गए हैं। मेरे साथ खेलो, वह फुसफुसाया। उसकी आवाज सूखे पत्तों की सरसराहट जैसी थी। अमेलिया लड़खड़ाकर पीछे की ओर चली गई। उसका दिल तेजी से धड़कने लगा। वह लिली के कमरे की ओर दौड़ी, लेकिन बिस्तर खाली था। छोटे चीनी मिट्टी के पैरों के निशान का एक निशान उसे वापस अटारी तक ले गया। अटारी की भयानक चमक में उसने अपनी बेटी को उसकी आंखें खाली गुड़िया को पकड़े हुए पाया।